Hello and welcome to Delhi Bytes. जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि BHU के B.Ed की काउंसलिंग की जो प्रोसेस है स्टार्ट हो चुकी है, जिसका फर्स्ट स्टेप था खुद को रजिस्टर करना। तो आप लोगों ने रजिस्टर खुद को कर लिया होगा, because जिन्होंने रजिस्टर नहीं किया है वो काउंसलिंग की प्रोसीजर में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो अब जो काउंसलिंग की प्रोसीजर स्टार्ट हुई है उसके लिए एक नया पोर्टल क्रिएट किया गया है, जिसमें आपको प्रेफरेंस एंट्री पूछी जा रही है, आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, अंडरटेकिंग से रिलेटेड कंफ्यूजन्स है। तो इन सभी को हम लोग देखेंगे इस वीडियो लेक्चर में कि कैसे काउंसलिंग की प्रोसीजर में आगे बढ़ना है और क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे एंट्री करनी है। सबसे पहला जो अभी हम लोगों को करना है वो क्या है, प्रेफरेंस एंट्री से रिलेटेड। तो चलिए इन सभी चीज़ों को एक साथ समझने के लिए आसान तरीके से हम लोग चलते हैं BHU की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो हम लोग BHU की ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करते हैं www.bhu.online.in 2022। यहाँ पे पहला वाला जो है इस पे ही हम लोग जाएंगे, एंट्रेंस एग्जाम वाले पे। इसमें थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि पीजी के लिए admission registration and counselling 2022-23 start हो चुका है, जिसमें कि पहला जो प्रोसीजर है वो क्या है, रजिस्टर करना खुद को पीजी के लिए। आप लोगों को पता ही होगा कि B.Ed पीजी के अंदर आ रहा है इस ईयर। इससे पहले यूजी के अंदर आता था, तो अब B.Ed क्या है, पीजी के अंदर है, तो हम लोग पीजी वाले में रजिस्टर करेंगे। अब जिन लोगों ने पीजी वाले में रजिस्टर कर रखा है उनके लिए एक नया यहाँ पे पोर्टल क्रिएट किया गया है फॉर प्रेफरेंस एंट्री, या इसे काउंसलिंग पोर्टल कहते हैं। यहाँ पे हम लोग जब एंटर करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ चीजें देखने को मिलेगी, documentary on BHU, BHU counselling UG tutorial. तो इसमें क्या है ना कि काउंसलिंग की जो प्रोसीजर है उसमें जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह पूछे जा रहे हैं या फिल करना है उसे कैसे फिल करना है उसके रिगार्डिंग ट्यूटोरियल है। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगी कि आप लोग काउंसलिंग की प्रोसीजर में आगे बढ़ने से पहले इस ट्यूटोरियल को एक बार ज़रूर देख लें। बाकी स्टूडेंट्स क्या करेंगे, वो एडमिशन कमिटी सेक्शन वाले में कुछ नहीं करेंगे, वो नीचे देखेंगे कि यहाँ पे स्टूडेंट काउंसलिंग सेक्शन क्रिएट किया गया है, यहाँ पे यूजी स्टूडेंट के लिए लॉगिन का है और यहाँ पे पीजी। तो अब हम लोग B.Ed की बात कर रहे हैं तो हम लोग पीजी वाले में एंटर करेंगे। तो यहाँ पे एक नया पोर्टल खुल गया जहाँ पे आपको लॉगिन करने का एक एरिया दिख रहा होगा। यहाँ पे हम लोग साइन इन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर मांग रहा है और पासवर्ड मांग रहा है। तो एप्लीकेशन नंबर वाले सेक्शन में आप अपना एप्लीकेशन नंबर डालेंगे CUET वाला, और पासवर्ड वाले सेक्शन में आप CUET का रोल नंबर डालेंगे। उसके बाद आप लॉगिन करेंगे।
यहाँ पे एक नया डैशबोर्ड ओपन होगा। यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें यहाँ पे लिखी गई है अलर्ट करके कि यहाँ पे आपको जो प्रेफरेंस है उसको फिल करने के लिए कुछ चीज़ें चाहिए कि Eligibility marks. अब ये Eligibility marks क्या होता है, जैसे कि अगर आप BHU से B.Ed करना चाह रहे हैं तो उसकी सबसे मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होगी कि आप ग्रेजुएट हो। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, अपने ग्रेजुएशन का मार्क्स फिल करेंगे जब आपको प्रेफरेंस एंट्री में पूछा जाएगा। देन अपलोड करेंगे डॉक्यूमेंट्स को, उसके बाद प्रोसीड करेंगे और अपने प्रेफरेंस एंट्री को कंफर्म करेंगे। जब आप कंफर्म करेंगे तो आपका यहीं पे डैशबोर्ड पे क्या होगा, चीजें दिखने लगेगी और यहाँ पे आपका प्रेफरेंस कंप्लीट लिखाना चाहिए, प्रेफरेंस का स्टेटस, ये चीजें आपको बताया जा रहा है। बाकी आपको कांटेक्ट एडमिशन कमेटी में नहीं जाना है, फिलहाल के लिए आपको प्रेफरेंस एंट्री में जाना है। ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर तक प्रेफरेंस एंट्री होगी, उसके बाद आपको कोर्स एलोकेट किया जाएगा, यानी कि आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग आपको किस किस कोर्स में एडमिशन मिल पा रहा है, ठीक है। और हॉस्टल एलोकेशंस भी बाद में होंगे आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग। अगर आप एक मेल पर्सन हैं और आपका अगर BHU में सिलेक्शन हो रहा है B.Ed में तो आपको हॉस्टल बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। लेकिन अगर आप एक फीमेल पर्सन है तो आपको हॉस्टल मिलने के चांसेस कम होते हैं, because seats बहुत कम होती हैं लड़कियों के लिए। तो अगर आपको हॉस्टल मिलेगा BHU के मेन कैंपस में तो आपको यहीं पे दिखेगा बाद में। हॉस्टल एलोकेशन वाला सेक्शन सबसे लास्ट में आपको विजिबल होगा। देखिए यहाँ हॉस्टल एलोकेशन पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको रोल नंबर दिख रहा है, जो हॉस्टल आपको एलोकेट किया जाएगा उस हॉस्टल का नाम दिखेगा, उस हॉस्टल का क्या फी है वो बताया जाएगा और आपको एक डेडलाइन दी जाएगी पेमेंट की कि इस बीच आप पेमेंट कर दें, और आप पेमेंट कर देंगे तो आपको हॉस्टल मिल जाएगा। बाकी एक चीज़ है, काउंसलिंग की जो प्रोसीजर स्टार्ट हो गई है ना, तो अब आप लोगों की एक ड्यूटी यहाँ पे स्टार्ट हो गई है कि आप पर डे एक बार काउंसलिंग पोर्टल को खोलकर कोर्स एलोकेशन और हॉस्टल एलोकेशन को चेक करेंगे, बिकॉज यहाँ पे ना पेमेंट की डेडलाइन दी होती है। अगर इस डेडलाइन के अंदर आप पेमेंट नहीं करते हैं तो आपका सिलेक्शन होने के बावजूद आपको सीट नहीं मिलेगा। अगर आप पेमेंट नहीं करते इसका मतलब होता है कि आप उस कोर्स को छोड़ रहे हैं और आपसे जो कम नंबर वाले होंगे उन्हें वो सीट दे दी जाएगी। फिलहाल हम लोग क्या करेंगे, डैशबोर्ड पे जाएंगे और प्रेफरेंस एंट्री जो अभी आप लोगों को भरना है उस पे जाएंगे। जैसे ही प्रेफरेंस एंट्री में जा रहे हैं तो यहाँ पे प्रेफरेंस एंट्री करने को कह रहा है कोर्स के रिगार्डिंग। अब देखिए आप जो जो कोर्स के लिए फॉर्म फिल किए होंगे आपका स्कोर विजिबल हो रहा होगा। यहाँ पे नीचे कोर्स है, एलिजिबल है आप उसके लिए और फाइनल स्कोर है आपका, तो यहाँ पे वो सभी विजिबल होंगे। कुछ लोगों का ये अभी एक्टिव नहीं होगा बिकॉज आज ही काउंसलिंग की प्रोसीजर स्टार्ट हुई है प्रेफरेंस एंट्री की, तो कुछ टाइम बाद हो जाएगा, घबराने की बात नहीं है। यहाँ पे आपका जो भी कोर्स विजिबल हो रहा है उसके अकॉर्डिंग आप अपना प्रेफरेंस चूज करेंगे, देन आप गो पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप गो पे क्लिक करेंगे यहाँ पे qualifying एग्जाम का परसेंटेज पूछा जा रहा है। अब यहाँ पे बच्चे ऐसी गलती नहीं करेंगे कि CUET में जो उनका परसेंटाइल आया है उसे वो यहाँ फिल कर रहे हैं, बिकॉज यहाँ पे वो फिल नहीं करना है। यहाँ पे क्या फिल करना है, जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रहा है ना आपके एंट्रेंस का, जैसे कि अगर आप B.Ed के लिए एलिजिबल हैं, आप B.Ed के लिए फॉर्म फिल कर रहे हैं, तो आप किस चीज़ का एंट्री करेंगे यहाँ परसेंटेज वाले सेक्शन में, ग्रेजुएशन के मार्क्स का। अगर आप एमएड के लिए कर रहे हैं तो आप किस चीज़ का करेंगे, मिनिमम क्वालिफिकेशन एमएड के लिए क्या होता है, B.Ed, तो B.Ed का फिल करेंगे, तो जो भी मिनिमम क्वालिफिकेशन था उसका यहाँ पे मार्क्स फिल करेंगे। अब यहाँ पे जो एंटर करेंगे वो क्या होगा, up to two decimal points होगा, यानी कि मान लेते हैं किसी का 60.273 आ रहा है तो वो क्या फिल करेगा, 60.27, यानी कि पॉइंट के बाद सिर्फ 2 डेसिमल पॉइंट्स ही फिल करने हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पे परसेंटेज फिल करके गो करेंगे तो आपको यहाँ पे अब कुछ डॉक्यूमेंट्स के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन दिया जाएगा कि आपके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए आगे की प्रोसीजर में एक्सीड करने के लिए। जैसे कि आपका मैट्रिक का मार्कशीट हो गया, इंटरमीडिएट का मार्कशीट हो गया, अगर ग्रेजुएशन सेमेस्टर वाइज है तो हर सेमेस्टर का मार्कशीट हो गया, अगर ईयर वाइज है तो ईयर वाइज का मार्कशीट हो गया, कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, ये सारी चीजें आपके पास होनी चाहिए। तो सारी ही जो डॉक्यूमेंट है जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए, रीडेबल फॉर्म में होनी चाहिए, जिसे अच्छे से पढ़ा जा सके, और साथ ही वो टू एम बी से कम की होनी चाहिए। अगर टू एम बी से साइज ज़्यादा हुआ तो डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं होगा। बाकी आप लोग डॉक्यूमेंट्स को बहुत ही आराम से अपलोड करिएगा। अब यहाँ पे एक कंफ्यूजन आएगी कि मेरा सेमेस्टर वाइज ग्रेजुएशन नहीं हुआ है, ईयर वाइज हुआ है, तो वैसे बच्चे क्या करेंगे, ग्रेजुएशन सेमेस्टर 1 और सेमेस्टर 2 में फर्स्ट ईयर का मार्कशीट अपलोड करेंगे, ग्रेजुएशन सेमेस्टर 3 और 4 में सेकेंड ईयर का मार्कशीट अपलोड करेंगे और फिफ्थ और सिक्स्थ में थर्ड ईयर का मार्कशीट अपलोड करेंगे। बिकॉज अगर आप अपलोड नहीं करेंगे तो आपकी प्रोसीजर आगे नहीं बढ़ेगी। तो फर्स्ट सेकेंड में आप फर्स्ट ईयर का मार्कशीट इस हिसाब से आगे प्रोसीड करेंगे। देन अगर कास्ट सर्टिफिकेट है तो कास्ट सर्टिफिकेट अगर किसी का अभी का नहीं बना हुआ है तो पुराना जो लेटेस्ट है उसे ही अपलोड कर दें।
बाकी आप लोग जब फिजिकली खुद जाएंगे कॉलेज तो वहाँ पे आप लोग रिसेंट नया बनवा लीजिएगा ताकि वहाँ आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो। बाकी अभी आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट है कास्ट सर्टिफिकेट का उसे अपलोड कर दीजिएगा। अगर आप ओबीसी कैटेगरी के होंगे या एससी एसटी के होंगे तो आप लोगों को इनकम सर्टिफिकेट भी सबमिट करना होगा। देन एक एनेक्सेशन टेन का ऑप्शन होगा जहां पे आप लोगों को एक फाइल मिलेगा, उसे डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद उसे फिल करना है खुद अपने हाथों से और उसका फिर जेपीजी फॉर्मेट अपलोड करना है। इतना करने के बाद आप क्या करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो प्रेफरेंस एंट्री है वो कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद अब आप लोग क्या करेंगे, पर डे कोर्स एलोकेशन और हॉस्टल एलोकेशन के लिए चेक करते रहेंगे कि कभी भी पेमेंट का आ सकता है। और यहाँ पे आप अपना स्टेटस देख लें, जैसा कि यहाँ स्टार्टिंग में भी मेंशन किया गया है कि जैसे ही प्रेफरेंस एंट्री का कंफर्मेशन आप करते हैं तो आप अपने डैशबोर्ड पे स्टेटस चेक करेंगे कि प्रेफरेंस स्टेटस फिल हुआ है या नहीं, ये वाला सेक्शन, ठीक है। तो इस वीडियो लेक्चर के लिए बस इतना ही। बाकी आप लोगों को यदि प्रीवियस ईयर का कट ऑफ देखना है BHU का, या फिर कौन-कौन से कॉलेजेस और उनमें कितना सीट है अगर आप B.Ed करना चाह रहे हैं, तो उन सभी से रिलेटेड भी वीडियो लेक्चर मैंने बना रखा है, जिसे देखने के लिए आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। वहाँ पे BHU B.Ed करके एक प्लेलिस्ट बना होगा जहाँ पे इन दोनों लेक्चर्स के साथ-साथ और भी BHU से रिलेटेड अपडेट्स हो, कोई क्वेरी हो, उन सभी से रिलेटेड वीडियोस आपको यहीं पे मिलेंगे देखने को। साथ ही साथ आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं जहाँ पे आपको BHU B.Ed के regarding mock paper, sample paper देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ सीटेट के भी मॉक सैम्पल पेपर देखने को मिलेंगे, जिसे सॉल्व करके आप अपने परफॉर्मेंस को मल्टीपल टाइम बूस्ट कर सकते हैं और अपने फर्स्ट ही अटेम्प्ट में सीटेट क्वालिफाई कर सकते हैं Delhi Bytes के साथ। आप हमारा Telegram ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, Teacher Education Resource, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा। यहाँ पे टीचर एजुकेशन से रिलेटेड कोई रिसोर्स मटेरियल हो या फिर जॉब्स प्लेसमेंट से रिलेटेड कोई अपडेट हो, उससे आप अपडेटेड रह सकते हैं। और अगर आप लोगों को BHU B.Ed के रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो आप लोग मुझसे डायरेक्टली Instagram पे जुड़ सकते हैं। मेरी आईडी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी होगी, या फिर आप लोग सिंपली सर्च कर सकते हैं Instagram पे Delhi byte अंडरस्कोर नूपुर। साथ ही साथ आप हमारे Telegram group Delhi byte education का भी हिस्सा हो सकते हैं, जहां पे BHU के साथ साथ DU, CTET, IGNOU सभी के रिगार्डिंग आपको अपडेट्स देखने को मिलते हैं। Thank you.